डियर व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना न भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार, Drishti IAS के today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करेंगे पिछले सेशन के रिकैप से। पहला प्रश्न था, विश्व असमानता रिपोर्ट 2022 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत में शीर्ष 10% लोगों के पास कुल राष्ट्रीय आय का सत्तावन प्रतिशत हिस्सा है। दो, मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका यानी MENA दुनिया के सबसे असमान क्षेत्र हैं। तीन, अमेरिका में असमानता का स्तर सबसे कम है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल एक और दो। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मानवाधिकार परिषद संयुक्त राष्ट्र के तहत मानवाधिकारों के प्रचार और संरक्षण के लिए जिम्मेदार एक निकाय है। दो, भारत में एक संवैधानिक निकाय राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग मानव अधिकारों के मामलों से संबंधित है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल एक। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक प्रावधान कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान करता है? इसका सही जवाब था अनुच्छेद 22। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, काला सागर कर्च जल संधि के जरिए अजोव सागर से जुड़ा हुआ है। दो, डार्डानेल्स, बॉस्पोरस और मरमरा सी भूमध्य सागरीय और काला सागर के बीच एक संक्रमण क्षेत्र बनाते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों। अगला प्रश्न था, कस्तूरी रंगन समिति ने निम्नलिखित में से कौन से सुझाव दिए हैं? एक, Eco-Sensitive एरिया में खनन, उत्खनन और रेत खनन पर पूर्ण प्रतिबंध। दो, ईएसएस के दायरे से बसने योग्य क्षेत्रों यानी इनहेबिटेड और वृक्षारोपण को बाहर रखा जाए। तीन, पश्चिमी घाट के कुल क्षेत्रफल के बजाय कुल क्षेत्रफल का केवल सैंतीस प्रतिशत ही ईएसए के तहत लाया जाना है। चार, लाल श्रेणी यानी रेड कैटेगरी वाले उद्योगों पर प्रतिबंध। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। इसका सही जवाब था एक, दो, तीन और चार। अगला प्रश्न था, केंद्रीय सतर्कता आयोग संशोधन विधेयक 2021 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, विधेयक केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2003 में संशोधन करता है। दो, प्रवर्तन निदेशक का कार्यकाल न्यूनतम दो वर्ष का होता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था एक और दो दोनों।
अगला प्रश्न था, दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना संशोधन विधेयक 2021 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह अधिनियम कुछ अपराधों के संदर्भ में जांच के लिए दिल्ली विशेष पुलिस के गठन का प्रावधान करता है। दो, यह विधेयक दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1956 में संशोधन करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल एक। अगला प्रश्न था, भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति यानी बीपीकेपी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह 2020-21 से परंपरागत कृषि विकास योजना यानी पीकेवीवाई की एक उपयोजना है। दो, यह योजना केवल कुछ सिंथेटिक रासायनिक इनपुट्स के बहिष्करण पर जोर देती है। तीन, इस योजना के तहत तीन साल के लिए बारह हजार दो सौ रुपये प्रति हेक्टेयर की वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल एक और तीन। अगला प्रश्न था, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसके पास दीवानी और फौजदारी अदालत की सभी शक्तियां हैं और इसकी कार्यवाहियां न्यायिक प्रकृति की होती हैं। दो, एक व्यक्ति जो भारत का मुख्य न्यायाधीश या उच्च न्यायालय का न्यायाधीश रहा हो वह इसका अध्यक्ष होता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था ना तो एक और ना ही दो। अंतिम प्रश्न था, हॉर्नबिल महोत्सव के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, यह महोत्सव प्रतिवर्ष सात दिसंबर को मनाया जाता है। दो, इस महोत्सव को Nagaland में त्योहारों का त्योहार यानी फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स कहा जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल दो। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। सबसे पहले देखेंगे अभ्यास प्रश्न। श्यामा प्रसाद मुखर्जी रुर्बन मिशन यानी S P M R M के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, S P M R M केंद्रीय क्षेत्र की एक योजना है। दो, provision of urban amenities to rural areas यानी पी यू आर ए परियोजना रुर्बन मिशन की पूर्ववर्ती परियोजना थी। तीन, क्लस्टर आधारित विकास इस मिशन का एक मुख्य घटक है। चार, इसके तहत क्लस्टरों की पहचान करना राज्य सरकार की जिम्मेदारी है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही नहीं है या फिर है? केवल एक, केवल दो, केवल दो और चार या फिर एक, दो, तीन और चार। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। नीति आयोग के मुताबिक श्यामा प्रसाद मुखर्जी रुर्बन मिशन यानी S P M R M के ग्रोथ क्लस्टर बुनियादी ढांचे को सुनिश्चित करके शहरी प्रवास को कम करने में प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं। इस मिशन के तहत कुछ सुविधाएं प्रदान की जाती हैं और औद्योगिकरण को बढ़ावा दिया जाता है। यह भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में संक्रमणकालीन विकास की बजाय परिवर्तनकारी विकास सुनिश्चित करने के लिए एक महत्वपूर्ण मिशन है। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है, अतः कथन एक गलत है। 2003 में घोषित provision of urban amenities to rural areas यानी पी यू आर ए परियोजना रुर्बन मिशन की पूर्ववर्ती परियोजना थी।
इसलिए कथन दो सही है। 2016 में ग्रामीण विकास मंत्रालय यानी एमओआरडी द्वारा एसपीएमआरएम की शुरुआत ग्रामीण क्षेत्रों में एकीकृत परियोजना आधारित बुनियादी ढांचे के विकास के लिए की गई थी। क्लस्टर आधारित विकास इस मिशन का मुख्य घटक है। इसमें रूर्बन क्लस्टर की दो श्रेणियां बनाई गई हैं, जनजातीय और गैर जनजातीय, इसलिए कथन तीन सही है। इसमें राज्य सरकार ग्रामीण विकास मंत्रालय के क्रियान्वयन फ्रेमवर्क के अनुसार क्लस्टरों की पहचान करती है, इसलिए कथन चार सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए, केवल एक।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
आज के सेशन का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ईएसएस यानी इको सेंसिटिव एरिया पारितंत्र के लिहाज से कुछ अधिक संवेदनशील यानी भंगुर या कमजोर क्षेत्र होते हैं जो कि संरक्षित क्षेत्रों के 10 किलोमीटर के दायरे में आते हैं। दो, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा ईएसएस को अधिसूचित किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों, यानी दोनों कथन सही हैं। ईएसएस यानी इको सेंसिटिव एरिया पारितंत्र के लिहाज से कुछ अधिक संवेदनशील यानी भंगुर या कमजोर क्षेत्र होते हैं जो कि संरक्षित क्षेत्रों के 10 किलोमीटर के दायरे में आते हैं, इसलिए कथन एक सही है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय यानी एमओईएफसीसी द्वारा ईएसएस को अधिसूचित किया जाता है, इसलिए कथन दो सही है। इसका मूल उद्देश्य राष्ट्रीय उद्यानों और वन्यजीव अभयारण्यों के आसपास कुछ गतिविधियों को विनियमित करना है। यह संरक्षित क्षेत्रों को शामिल करते हुए कुछ अधिक संवेदनशील यानी भंगुर या कमजोर पारिस्थितिकी तंत्र पर ऐसी गतिविधियों के नकारात्मक प्रभावों को कम करने के लिए घोषित किया जाता है। निषिद्ध गतिविधियों में वाणिज्यिक खनन, प्रदूषण, वायु, पानी, मिट्टी, शोर प्रदूषण आदि वाले उद्योग, प्रमुख जल विद्युत परियोजनाओं यानी एचईपी की स्थापना, लकड़ी का व्यावसायिक उपयोग, राष्ट्रीय उद्यान के ऊपर गर्म हवा के गुब्बारे जैसी पर्यटन गतिविधियां, अपशिष्ट निर्वहन या कोई ठोस अपशिष्ट या खतरनाक पदार्थों का उत्पादन। विनियमित गतिविधियों में पेड़ों की कटाई, होटलों और रिजॉर्ट्स की स्थापना, प्राकृतिक जल का व्यावसायिक उपयोग, कृषि प्रणाली में भारी परिवर्तन जैसे भारी प्रौद्योगिकी, कीटनाशकों आदि का छिड़काव, सड़कों का चौड़ीकरण शामिल है। अनुमति प्राप्त गतिविधियों में कृषि या बागवानी प्रथाएं, वर्षा जल संचयन, जैविक खेती, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का उपयोग, सभी गतिविधियों के लिए हरित प्रौद्योगिकी को अपनाना शामिल है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी NCB का गठन narcotic drugs and psychotropic substances यानी एनडीपीएस एक्ट उन्नीस के तहत किया गया था। दो, narcotic drugs and psychotropic substances पर राष्ट्रीय नीति भारतीय संविधान के अनुच्छेद सैंतालीस पर आधारित है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। हाल ही में narcotic drugs and psychotropic substances संशोधन विधेयक 2021 लोकसभा में पेश किया गया। यह विधेयक narcotic drugs and psychotropic substances act उन्नीस में संशोधन करता है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी NCB का गठन भारत सरकार द्वारा 1986 में narcotic drugs and psychotropic substances act उन्नीस के तहत किया गया था, इसलिए कथन एक सही है। यह गृह मंत्रालय के तहत एक सर्वोच्च समन्वय एजेंसी के तौर पर है। Narcotic drugs and psychotropic substances पर राष्ट्रीय नीति भारतीय संविधान के अनुच्छेद सैंतालीस पर आधारित है। यह नीति राज्य को स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नशीले पदार्थों के औषधीय प्रयोजनों को छोड़कर उपभोग पर प्रतिबंध लगाने के निर्देश देती है, इसलिए कथन दो सही है। नशीली दवाओं के दुरुपयोग पर नियंत्रण करना केंद्र सरकार की ज़िम्मेदारी है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सात अगस्त 1905 को सविनय अवज्ञा आंदोलन के शुरू होने के कारण प्रत्येक वर्ष सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। दो, भारत में कपड़ा और हथकरघा क्षेत्र लोगों को रोज़गार प्रदान करने वाला दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। तीन, हथकरघा निर्यात संवर्धन परिषद का गठन कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 25 के तहत एक गैर लाभकारी कंपनी के तौर पर किया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन या फिर एक, दो और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो और तीन। हाल ही में लोकसभा में कपड़ा राज्य मंत्री श्रीमती दर्शन वी जरदोशी ने हथकरघा क्षेत्र में सरकार द्वारा उठाए गए विभिन्न कदमों की जानकारी दी। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस हर साल सात अगस्त को मनाया जाता है। पहला राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2015 में चेन्नई में मनाया गया था। सात अगस्त के दिन को इसलिए चुना गया था क्योंकि 1905 में इसी तारीख को स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया था, इसलिए कथन एक गलत है। हथकरघा क्षेत्र भारत की गौरवशाली सांस्कृतिक विरासत का प्रतीक है। भारत की सॉफ्ट पावर को हथकरघा और हस्तशिल्प क्षेत्र द्वारा लंबे समय से समर्थन दिया गया है। साड़ी डिप्लोमेसी और खादी डिप्लोमेसी ऐसे ही कुछ उदाहरण हैं। भारत में कपड़ा और हथकरघा क्षेत्र लोगों को रोज़गार प्रदान करने वाला दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। अतः कथन दो सही है।
यह देश में आजीविका का एक महत्वपूर्ण स्रोत है और महिला सशक्तिकरण की कुंजी के तौर पर है, क्योंकि 70 प्रतिशत से अधिक हथकरघा बुनकर और संबद्ध श्रमिक महिलाएं हैं। हथकरघा निर्यात संवर्धन परिषद भारत सरकार के कपड़ा मंत्रालय के तहत गठित एक नोडल एजेंसी है। इसका गठन कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 25 के तहत एक गैर लाभकारी कंपनी के तौर पर किया गया था। इसका उद्देश्य सभी हथकरघा उत्पादों जैसे कपड़े, घरेलू सामान, फैब्रिक्स, होम फर्निशिंग, कालीन, फ्लोर कवरिंग आदि के निर्यात को बढ़ावा देना है। इसलिए कथन तीन भी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो और तीन। अगला प्रश्न है, शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक समिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह पूरी दुनिया में रहने वाले सिखों का एक सर्वोच्च लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित निकाय है। दो, इसे धार्मिक मामलों एवं सांस्कृतिक और ऐतिहासिक स्मारकों के प्रबंधन के लिए एक विशेष अधिनियम के तहत स्थापित किया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों, यानी दोनों कथन सही हैं। हाल ही में पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने हाल ही में नौवें सिख गुरु गुरु तेग बहादुर के 346वें शहीदी दिवस को चिन्हित करने के लिए समर्पित 20 करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखी। शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी अमृतसर, पंजाब, दुनिया भर में रहने वाले सिखों का एक सर्वोच्च लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित निकाय है। अतः कथन एक सही है। इसे धार्मिक मामलों, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक स्मारकों की देखभाल के लिए 1925 में एक विशेष अधिनियम के तहत स्थापित किया गया था। अतः कथन दो भी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, किर्गिस्तान एक मध्य एशियाई देश है जिसकी सीमा उज्बेकिस्तान और चीन से लगती है। दो, KAZIND भारत और किर्गिस्तान की सेनाओं का एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। किर्गिस्तान मध्य एशिया का एक देश है। यह उज्बेकिस्तान, कजाखस्तान, चीन और ताजिकिस्तान के साथ सीमा साझा करता है, इसलिए कथन एक सही है। भारत के उन्नीस सौ इक्यानवे से किर्गिस्तान के साथ मजबूत द्विपक्षीय संबंध रहे हैं। भारत उन्नीस सौ बानवे में किर्गिस्तान के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने वाले शुरुआती देशों में से एक देश है। 2011 में भारत और किर्गिस्तान के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास खंजर की शुरुआत की गई थी। KAZIND भारत और कजाकिस्तान की सेनाओं के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है, इसलिए कथन दो गलत है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक।
अगला प्रश्न है, नए लेजर कम्युनिकेशंस रिले डेमोन्स्ट्रेशन यानी एलसीआरडी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, एलसीआरडी पेलोड अमेरिकी रक्षा विभाग के स्पेस टेस्ट प्रोग्राम सैटेलाइट 6 के साथ संलग्न है। दो, लेजर में अवरक्त प्रकाश प्रयोग किया जाता है और रेडियो तरंगों की तुलना में इसकी तरंग दैर्ध्य कम होती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। हाल ही में NASA ने अपना नया laser communications relay demonstration launch किया। यह NASA का पहला लेजर कम्युनिकेशन सिस्टम है। एलसीआरडी पेलोड अमेरिकी रक्षा विभाग के स्पेस टेस्ट प्रोग्राम सैटेलाइट 6 के साथ संलग्न है, इसलिए कथन एक सही है। यह पृथ्वी की सतह से पैंतीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर भूतुल्यकालिक कक्षा में होगा। Laser versus radio. Laser communications और रेडियो तरंगे की प्रकाश तरंग दैर्ध्य अलग-अलग होती है। लेजर में अवरक्त प्रकाश प्रयोग किया जाता है और रेडियो तरंगों की तुलना में इसकी तरंग दैर्ध्य कम होती है। इससे कम समय में ज्यादा डाटा ट्रांसफर करने में मदद मिलेगी, इसलिए कथन दो सही है। जान लेते हैं ऑप्टिकल कम्युनिकेशन सिस्टम के लाभ के बारे में। ऑप्टिकल कम्युनिकेशन सिस्टम का आकार छोटा और वजन कम होता है और इसमें रेडियो उपकरणों की तुलना में कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यहाँ छोटे आकार का अर्थ है वैज्ञानिक उपकरणों के लिए अधिक जगह होना है। कम वजन का मतलब है कम खर्चीली लॉन्चिंग। कम शक्ति का अर्थ है अंतरिक्ष यान की बैटरियों का लंबे समय तक उपयोग हो सकना। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन राज्यों में पश्चिमी घाट का विस्तार है? एक गुजरात, दो कर्नाटक, तीन महाराष्ट्र, चार तमिलनाडु। निम्नलिखित कूटों का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। एक दो और तीन, दो तीन और चार, एक तीन और चार या फिर एक दो तीन और चार। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, एक दो तीन और चार। पश्चिमी घाट छह राज्यों गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल में फैला एक विस्तृत क्षेत्र है। यह विश्व में जैव विविधता के आठ हॉटेस्ट हॉटस्पॉट्स में से एक है। यह कई लुप्तप्राय पौधों और जानवरों की प्रजातियों का निवास स्थान है। 2012 में संयुक्त राष्ट्र की सांस्कृतिक एजेंसी शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन UNESCO द्वारा भारत के पश्चिमी घाट को विश्व धरोहर स्थल का दर्जा दिया गया। UNESCO के मुताबिक पश्चिमी घाट हिमालय से भी प्राचीन है। वे दक्षिण पश्चिम से आने वाली बारिश से भरी मानसूनी हवाओं को रोककर भारतीय मानसून के पैटर्न को प्रभावित करते हैं। पश्चिमी घाट के वनों को प्रायद्वीपीय भारत के वाटर टॉवर के तौर पर जाना जाता है। अतः विकल्प डी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, एक, दो, तीन और चार।
अगला प्रश्न है, Assam Rifles के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका प्रशासनिक नियंत्रण रक्षा मंत्रालय के पास है, वहीं इसका ऑपरेशनल कंट्रोल गृह मंत्रालय के पास है। दो, इसके वरिष्ठ रैंक अधिकारी आर्मी के ऑफिसर होते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही नहीं है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक, यानी केवल दूसरा कथन सही है। Nagaland में हालिया घटना के बाद Assam Rifles ने एक बयान जारी कर निर्दोष लोगों की मृत्यु पर खेद व्यक्त किया है। जान लेते हैं Assam Rifles के बारे में। Assam Rifles गृह मंत्रालय यानी एमएचए के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों यानी सीएपीएफ में से एक है। अन्य बल केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ, सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ, भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी आईटीबीपी, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ और एसएसबी यानी सशस्त्र सीमा बल है। इसे भारतीय सेना के साथ साथ उत्तर पूर्व में कानून और व्यवस्था बनाए रखने का काम सौंपा गया है। इसके द्वारा इस क्षेत्र में भारत म्यांमार सीमा की रक्षा भी की जाती है। यह दोहरी नियंत्रण संरचना वाला एकमात्र अर्धसैनिक बल है। इसका प्रशासनिक नियंत्रण गृह मंत्रालय के पास है, वहीं इसका ऑपरेशनल कंट्रोल भारतीय सेना रक्षा मंत्रालय के पास है। इसलिए कथन एक गलत है। इसका मतलब है कि बल के लिए वेतन और बुनियादी ढांचा गृह मंत्रालय द्वारा प्रदान किया जाता है, लेकिन कर्मियों की तैनाती, पोस्टिंग, स्थानांतरण और प्रतिनियुक्ति सेना द्वारा तय की जाती है। इसके वरिष्ठ रैंक अधिकारी आर्मी के ऑफिसर होते हैं। इस बल की कमान भारतीय सेना के लेफ्टिनेंट जनरल के हाथ में होती है, इसलिए कथन दो सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। अगला प्रश्न है, SIPRI द्वारा जारी रिपोर्ट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, 2019 की तुलना में 2020 में वैश्विक स्तर पर हथियारों की बिक्री में भारत की हिस्सेदारी कम रही है। दो, घरेलू खरीद ने भारतीय कंपनियों को महामारी के नकारात्मक आर्थिक परिणामों से बचाने में मदद की है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। हाल ही में वैश्विक हथियारों के व्यापार पर नजर रखने वाले Stockholm International Peace Research Institute यानी SIPRI की रिपोर्ट जारी हुई। इसके मुताबिक तीन भारतीय कंपनियां 2020 में संयुक्त हथियारों की बिक्री के लिए दुनिया की शीर्ष 100 कंपनियों में शामिल है। ये कंपनियां हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी HAL, Indian ordnance factories और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी BEL।
2020 में वैश्विक स्तर पर हथियारों की बिक्री में भारत की हिस्सेदारी एक दशमलव दो प्रतिशत थी। छह दशमलव पाँच बिलियन डॉलर की भारत की कुल हथियारों की बिक्री 2019 की तुलना में 2020 में एक दशमलव सात प्रतिशत अधिक रही, इसलिए कथन एक गलत है। हथियारों की बिक्री में भारत की हिस्सेदारी बढ़ाने वाले कारक हैं। घरेलू खरीद ने भारतीय कंपनियों को महामारी के नकारात्मक आर्थिक परिणामों से बचाने में मदद की है, इसलिए कथन दो सही है। 2020 में भारत सरकार द्वारा 100 से अधिक विभिन्न प्रकार के सैन्य उपकरणों के आयात पर चरणबद्ध तरीके से प्रतिबंध लगाने की घोषणा के चलते घरेलू कंपनियों का समर्थन करने और हथियारों के उत्पादन में आत्मनिर्भरता बढ़ाने में मदद मिली। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। अंतिम प्रश्न है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी ICAR के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत एक पंजीकृत सोसाइटी के तौर पर स्थापित किया गया था। दो, यह कृषि अनुसंधान एवं शिक्षा विभाग यानी DARE कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के तहत एक स्वायत्त संगठन है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों, यानी दोनों कथन सही हैं। हाल ही में ICAR यानी भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के केंद्रीय तटीय कृषि अनुसंधान संस्थान यानी CCARI द्वारा 5 दिसंबर 2021 को विश्व मृदा दिवस यानी WSD मनाया गया। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी ICAR की स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत एक पंजीकृत सोसाइटी के रूप में की गई थी, इसलिए कथन एक सही है। यह कृषि अनुसंधान एवं शिक्षा विभाग यानी DARE कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संगठन है, इसलिए कथन दो भी सही है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। देश भर में फैले 102 ICAR संस्थानों और 71 कृषि विश्वविद्यालयों के साथ यह दुनिया की सबसे बड़ी राष्ट्रीय कृषि प्रणालियों में से एक है। यह पूरे देश में बागवानी, मत्स्य पालन और पशु विज्ञान सहित कृषि में अनुसंधान और शिक्षा के समन्वय, मार्गदर्शन और प्रबंधन के लिए एक शीर्ष निकाय है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अब नोट कर लेते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान लॉर्ड कैनिंग भारत के गवर्नर जनरल थे। दो, इस विद्रोह से चित्तौड़ अप्रभावित रहा था। तीन, शिक्षित मध्य वर्ग ने इस विद्रोह का समर्थन किया। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ से सही है या फिर है? केवल एक और दो, केवल दो, केवल एक और तीन, या फिर एक, दो और तीन। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। अगले सेशन में नए प्रश्नों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।